हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं तीन रीसेंट आईपीओ जो लिस्ट हुए, डॉम्स, आइनॉक्स और दोस्तों बात करेंगे आखिर में हम इंडिया शेल्टर। इन तीनों जो जो रिसेंटली आईपीओ लिस्टेड स्टॉक्स हैं उन तीनों के बारे में दोस्तों बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि तीनों में जो गिरावट हमको देखने को मिल रही है वो गिरावट कहाँ तक जा सकती है, कहाँ तक हावी हो सकती है। तो वीडियो को देखिएगा पूरा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी आप लोग कर लीजिएगा। तो शुरुआत दोस्तों करते हैं डॉम्स इंडस्ट्रीज़ से। तो डॉम्स इंडस्ट्रीज़ में भी आपने आ, कह सकते हैं फ्राइडे के सेशन में भी गिरावट देखी। ऑलमोस्ट तेरह सौ दस रुपये पे शेयर जाकर क्लोजिंग देता है। Thirty six point seven five points की गिरावट देखने को मिली। Almost two point seven three points हम कह सकते हैं दोस्तों स्टॉक गिरता हुआ नजर आया। अब देखिए, अब इसकी तो लिस्टिंग काफ़ी अच्छी हुई। एक बात आपको ये समझनी पड़ेगी कि जो इसका हाई है वो है वन फोर थ्री फोर का, चौदह सौ चौंतीस रुपये का दोस्तों बावन हफ्तों का हाई या फिर ओवरऑल हाई है, और फिफ्टी टू वीक लो या फिर ऑल टाइम जो लो है अभी वन टू नाइन थ्री का है। तो ज़रूर दोस्तों जो यहाँ पर आपको फॉल देखने को मिला है वो इसके हाई से काफ़ी तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला है। यहाँ पर आप ओवरऑल देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो लेवल पर इसकी लिस्टिंग हुई वो नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छा प्रीमियम था, राइट। अनएक्सपेक्टेड प्रीमियम भी मैं कह सकता हूँ, because ऐसा बाजार भी सोच नहीं चल रहा था, लेकिन जो डॉम्स ने लिस्टिंग दिखाई वो काफ़ी दमदार थी, काफ़ी शानदार थी, काफ़ी हैवी वेट थी। लेकिन उसके बाद दोस्तों स्टॉक जो है वो आ, हम कह सकते हैं नीचे आया, उन लेवल्स पे सस्टेन नहीं कर पाया। देखो एक बात आपको समझनी पड़ेगी, हर कंपनी के वैल्यूएशंस बहुत मैटर करते हैं। अब डॉम्स इंडस्ट्रीज़ को अगर आप इसके पीयर से कंपेयर करने जाएंगे तो आप खुद समझेंगे कि डॉम्स इंडस्ट्रीज सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव पीई पर ट्रेड कर रहा है। क्योंकि देखिए जो ये रेप्रो इंडिया को छोड़ दीजिए, बाकी जो तीन कंपनीज है कोक्यो कैमलिन, नवनीत को भी छोड़ दीजिए, फ्लेयर राइटिंग और आखिर में एक लिंक है, तो लिंक भी यहाँ पे हम देख लेंगे। तो इन तीनों कंपनीज का मैं आपको प्राइस टू अर्निंग दिखा सकता हूँ। तो ये आप साफ देख सकते हैं डॉम्स करीबन ट्रेड कर रहा है eighty two point eight six की प्राइस टू अर्निंग पे। इसके सामने दोस्तों फ्लेयर राइटिंग है वो चौंतीस की प्राइस टू अर्निंग पे ट्रेड करता है, ये भी हाल ही का लिस्टेड स्टॉक है। कोक्यो कैमलिन दोस्तों thirty seven point one two की प्राइस टू अर्निंग पे ट्रेड करता है, और जो लिंक है दोस्तों वो ट्रेड करता है twenty five point eight three की प्राइस टू अर्निंग पे। जरूर देखिए कंपनी के साथ कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं जिसको बिल्कुल भी डिनाई नहीं करना चाहिए। पॉजिटिव बात क्या है कि इस कंपनी ने अपनी इंडस्ट्री से काफ़ी ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस दिखाई है। जो एक्स्ट्रा प्रीमियम मुझे लगता है कि बाजार अगर इसको देता है तो वो गलत नहीं है, because जब दोस्तों कोई कंपनी और परफॉर्मेंस करेगी तो डेफिनेटली वो कंपनी का प्राइस टू अर्निंग ऑब्वियसली बात है ज़्यादा होगा। पी एक्सपेंसिव होना कोई बहुत ज़्यादा बुरी बात नहीं है, बट ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि इंडस्ट्री की जो प्राइस टू अर्निंग है उससे अगर कोई पी बहुत ज़्यादा ही एक्सपेंसिव दिखता है तो उसके अंदर कौन कौन सी क्वालिटीज़ है वो आपको समझना पड़ेगा। ज़रूर मार्केट कैप के हिसाब से सबसे बड़ी कंपनी है। अगर आप देखेंगे इनका जो नेट प्रॉफिट था वो ओवरऑल seventy three point nine one crore का था, वो भी अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा है क्योंकि रेवेन्यू सबसे ज़्यादा कंपनी यही कर रही है, सेल्स जो है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा thirty four point three six percent का, इसके बाद thirty three point five six percent का फ्लेयर राइटिंग का है और लिंक का है थर्टी वन पॉइंट थ्री nine का।
लेकिन स्टिल जो इंपॉर्टेंट बात है, जब दोस्तों ये 33.56 का आर ओ सी जो है फ्लेयर राइटिंग अगर खुद यहाँ पर अचीव कर पा रहा है, ज़रूर सेल्स कम है इनकी, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है कि इतना ज़्यादा प्राइस टू अर्निंग कैसे, तो मुझे लगता है कि वही इंपॉर्टेंट है कि इसकी गिरावट का एकमात्र जो आप आगे भी कारण देख सकते हैं, अगर आगे गिरता ही है, देखिए ज़रूरी क्या है इसके लिए अपने नंबर्स को सस्टेन करना, जो लगातार ग्रोथ कंपनी की देखने को मिल रही है। इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है ऑलमोस्ट दोस्तों 15% तक का, ठीक है, 15% का कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन रहा है 2023 के अंदर। अब यही मैं आपको दिखाता हूँ profit margin of Flair Writing. Flair Writing का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए 19% तक पहुंच चुका है, राइट। ज़रूर देखिए फ्लेयर राइटिंग ने थोड़े थोड़ा अलग अलग देखिए बिजनेसेस भी है। मोस्टली दोस्तों Doms का अगर अभी आप देखेंगे तो कंपनी ने ज़रूर एक नए बिजनेस में एंट्री ली है, लेकिन ज़्यादातर दोस्तों वो पेन्स बनाते हैं, नोटबुक्स बनाते हैं, कलर बनाते हैं, ये सब काम करते हैं। लेकिन फ्लेयर का अगर आप मेनली देखेंगे तो ज़रूर दोस्तों इनका बिजनेस ज़्यादातर पेन्स में है, लेकिन हाँ ज़रूर जो मार्जिन है वो इधर भी एक्सपांड होते हुए देखने को मिले, वहाँ पर भी एक्सपांड होते हुए देखने को मिले। बट स्टिल ऐसा क्या है कि दोस्तों Doms के अंदर इतनी ज़्यादा आपको प्राइस टू अर्निंग देखने को मिल रही नहीं, बाज़ार इतना ज़्यादा उसको वैल्यूएशन दे रहा है, तो ये मुझे लगता है कि एक बड़ा कारण है कि इन लेवल्स पे Doms इंडस्ट्रीज़ कितना सस्टेन कर पाएगा, ये भी देखने वाली बात होगी। मैं कोई देखिए आपको वर्डिक्ट नहीं दे रहा हूँ कि नहीं यहाँ से बहुत तेज़ गिरावट आने वाली है, ऐसा नहीं है। जैसे मैंने कहा कंपनी के आंकड़े अगर इसी तरीके के निकल के आएंगे जो इंडस्ट्री को इसने पीछे छोड़ा है, अगर कंपनी वो लगातार करती आएगी तो बढ़िया है, लेकिन अगर वो नहीं सस्टेन होता है तो फिर गिरावट ज़रूर आपको देखने को मिल सकती है। अगले स्टॉक पे आते हैं जो है दोस्तों Inox India. अब आइनॉक्स में भी हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो लिस्टिंग हुई, सबसे पहली बात तो वो काफ़ी ज़्यादा बिलो एक्सपेक्टेशंस हम कह सकते हैं हुई, because इतनी नीचे एक्सपेक्टेशंस किसी की भी नहीं थी, बट हो गई। उसके बाद भी अगर आप देखेंगे स्टॉक में जो है वो गिरावट कंटिन्यूसली देखने को मिल रही है। 959.90 का दोस्तों इसका ओवरऑल आपको देखने को मिलेगा जो हाई था, उससे नौ सौ दस रुपये पे अब स्टॉक अभी ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। वैसे तो इसका जो लो है वो ऑलमोस्ट नौ सौ छः रुपये का है, राइट। तो उसके करीबन ही स्टॉक अब वापस आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आइनॉक्स में मुझे लगता है कि काफ़ी तेज़ी से स्टॉक की पिटाई हुई है। हाँ देखिए Doms की लिस्टिंग में एक ज़रूर उसके लिए पॉजिटिव बात थी कि 75% वहाँ पे क्यू आई बी का पोर्शन था, राइट। ओनली 10% तो रिटेलर्स के पास आया और पंद्रह परसेंट था एच एन आईज के पास। तो वहाँ पर मोस्टली देखिए लोगों ने होल्ड करके रखा, लेकिन आइनॉक्स में ऐसा नहीं था, 35% रिटेलर्स थे। और जब भी दोस्तों बाजार गिरता है तो रिटेलर्स फुल फोर्स में बेचना चालू कर देते हैं, जैसे फुल फोर्स में अप्लाई करते हैं वैसे वो फुल फोर्स में बेचना चालू कर देते हैं। देखिए मैंने इस कंपनी के बारे में पहले भी आपको बता रखा है कि कंपनी बढ़िया है, कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है, कंपनी लगातार बढ़िया करती आ रही है। कंपनी के नंबर्स, अब कंपनी के नंबर्स पे अगर नजर डालेंगे तो कंपनी के लगातार दोस्तों जो ग्रोथ है वो देखने को मिल रही है। 966 करोड़ का कंपनी ने दोस्तों ऑलमोस्ट दोस्तों अपना सेल करा था और प्रॉफिट भी जो था कंपनी का वो ऑलमोस्ट दोस्तों 153 करोड़ का था। तो लगातार ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ ऑलमोस्ट 24% का है पिछले तीन साल का।
सेल्स ग्रोथ ज़रूर 14% का है, जिसको कंपनी को थोड़ा सा अब इंक्रीज़ करना पड़ेगा, बट जो इनका बिजनेस है वो बहुत बढ़िया है। इसलिए जैसे मैंने कहा था पहले पिछले वीडियो में भी कि इसमें आप ढूंढने पर भी जाएंगे तो ऐसा कोई नेगेटिव पॉइंट नज़र नहीं आता है, जो यहाँ पर साफ-साफ इसके लिए एक बहुत प्लस पॉइंट है। अब देखिए स्टॉक है, ज़रूरी नहीं है कि जो हम सोचे वही हो और सिर्फ स्टॉक ऊपर ही जाए, थोड़ा बहुत देखिए स्टॉक नीचे आ सकता है। मेरे हिसाब से इसके अंदर आपको जस्ट बने रहना चाहिए। जो बिजनेस कंपनी करती है I think वो बिजनेस बहुत शानदार है और लगातार दोस्तों इस बिजनेस के अंदर ग्रोथ आएगी। क्रायोजेनिक कंडीशंस जो कंपनी इक्विपमेंट जो क्रिएट करती है, इसके अंदर सबसे अच्छी बात तो क्या है कि उनको कोई हैवी कंपटीशन कोई फेस नहीं करना पड़ता है। तो ये एक अच्छा खासा कंपनी के पास एक एडवांटेज है जो मुझे लगता है कि अब अगर अभी प्ले नहीं करता तो फ्यूचर टाइम में तो प्ले करेगा। तो जस्ट आप पेशेंस रखिए, Share Bazar गेम है पेशेंस का, जितना आप में आप धीरे रख सकते हैं उतना देखिए वो स्टॉक आपको कमा कर देके जाएगा। जस्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है पेशेंस, आप कितना पेशेंस रख पाते हैं। बस लेवल ध्यान रखने हैं जो इसका दोस्तों लो है fifty two week low almost eight hundred and fifty five rupees का, ठीक है, आठ सौ पचपन रुपये का जो इसका ओवरऑल लो है अभी, वो अगर उसके नीचे स्टॉक जाएगा तो फिर प्रॉब्लम है। वैसे तो मुझे लगता है कि नौ सौ रुपये के नीचे नहीं जाना चाहिए, बिकॉज नौ सौ रुपये का लेवल स्टॉक स्टिक करना चाहिए, नौ सौ रुपये के ऊपर टिकना चाहिए। बट मान लीजिए बाजार में फिर थोड़ी बहुत गिरावट आ गई तो आठ सौ पचपन रुपये का लेवल है। बाकी ऊपर में यही है कि एक हज़ार रुपये का लेवल जिस दिन इसने टच कर लिया उसके बाद यहाँ पर तेज़ी जो है वो बढ़िया देखने को मिलेगी, क्योंकि देखिए डेटा कुछ ज़्यादा अवेलेबल तो है नहीं हमारे पास, तो इसलिए आपको बता रहा हूँ कि हाँ जो एक साइकोलॉजिकल लेवल्स होते हैं, क्योंकि कोई भी शेयर जो लो बनाया है उसके नीचे नहीं जाना चाहिए ऐसा कहा कहते हैं, मतलब होता ही है, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी जैसे मैंने कहा कंपनी के अंदर ऐसा कोई नेगेटिव नहीं है। R O C thirty seven point two percent का याद रखिएगा, जो अपने आप में बहुत कम कंपनीज का हो पाता है। अगली कंपनी दोस्तों India Shelter फाइनेंस। अब ये भी देखिए रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है और हम कह सकते हैं कि परफॉर्मेंस लिस्टिंग पर ठीक ठाक देखने को मिली। अगेन यहाँ पर भी एक्सपेक्टेशंस के बिलो ही थी, लेकिन जिस दिन से लिस्ट हुआ है उस दिन से ही गिरावट हम कह सकते हैं देखने को मिल रही है। मतलब उसी दिन भी गिरावट हो गई थी, जिस तरीके से स्टॉक सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी था, सॉरी थर्टी पे ऑलमोस्ट ओपन हुआ, उसके बाद से शेयर लगातार दोस्तों नीचे जाता गया। एंड अब फिर वही है कि पाँच सौ इकतीस रुपये का इसका लो है और उसके करीबन ही स्टॉक अभी ट्रेड भी करता हुआ देखने को मिल रहा है। रिकवरी के साइन ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहे हैं India Shelter फाइनेंस के अंदर। हाउसिंग इंडस्ट्री को देखिए कंपनी कैटर करती है, मतलब कंपनी के, अब देखिए कोई भी हाउसिंग कंपनी में सबका अपना अपना एडवांटेज है। एल आई सी का अलग है, हुडको का अलग है, पी एन बी हाउसिंग का अलग है, वैसे इंडिया शेल्टर का अलग है। इंडिया शेल्टर का देखिए सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि ये जो फर्स्ट टाइम होम लेने वाले लोग होते हैं उनको ज़्यादातर दोस्तों कंपनी, और उसमें भी से भी कौन बिजनेस बिजनेसमैन जो ज़्यादा होते हैं उनको दोस्तों कंपनी यहाँ पर लोन ज़्यादा बांटती है। तो ऐसा इनका अपना एक अलग सा यूनिक मॉडल, राइट। कंपनी का एसेट अंडर मैनेजमेंट ऑलमोस्ट दोस्तों 5181 करोड़ था एज ऑफ सितंबर 2023, और जो होम लोन थे वो ऑलमोस्ट 57.6% के एयूएम थे, with 70.7 percent customers of customers being first time home loan takers. मतलब आप समझ सकते हैं कि दोस्तों ये जो first time home loan takers है उनको ज़्यादातर यहाँ पर लोन बांटते हैं। ये भी अपने आप में एक इंटरेस्टिंग बात है। लेकिन ज़रूर जो कंपनी के टिकट साइज़ है वो भी ओवरऑल यही बताई है कंपनी ने कि 15 लाख के बिलो रहती है और 95% बिलो रही है 25 लाख के। तो कंपनी ऐसा नहीं कि बहुत बड़े बड़े लोन बांटती है, कंपनी ठीक ठाक साइज़ के लोन बांटती है और ऐसे बांटती है कि देखिए रिकवर हो जाए। तो इनके बिजनेस में ऐसा नहीं कि आपको कोई ज़्यादा ज़्यादातर प्रोविजन देखने को मिलेंगे, कोई इस प्रकार का प्रॉब्लम नहीं है। जियोग्राफिकल प्रेजेंस भी कंपनी का ठीक है, हाँ ज़्यादातर कंपनी का पंद्रह स्टेट ऐसे बोलती है, लेकिन ज़्यादातर दोस्तों तीन चार स्टेट्स में कंपनी का प्रेजेंस आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। बट ये है कि यहाँ कंपनी जो है वो अपना एक average sanction loan to value जो एल टी वी रेट होती है उसको मेंटेन करके रखा है। और ऑलमोस्ट दोस्तों इनका जो एल टी वी है वो 50.9 परसेंट है और 55.1 परसेंट है for home loans and 45.3 percent है फॉर एल ए पी। तो ओवरऑल ठीक है कंपनी, ज़रूर दोस्तों वैल्यूएशन के हिसाब से तो ये भी ऐसा अगर देखा जाए तो एक्सपेंसिव नज़र आता है बिल्कुल। क्यों? क्योंकि जो बाकी सारी हाउसिंग कंपनीज है वो छः, ग्यारह, पच्चीस, ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस का एक प्राइस अर्निंग पे दोस्तों आवास मिलता है, ये थर्टी एट के प्राइस अर्निंग पे मिलते हैं। तो ऐसे अगर देखा जाए तो कंपनी वैल्यूएशन वाइज थोड़ी सी एक्सपेंसिव नज़र आती है। बट मेरे आपसे देखिए एक हाउसिंग एज ए सेक्टर ही अगर आप ये देखेंगे जो कंपनीज है ज़्यादातर नहीं चली है तो मुझे लगता है कि चलेगी, जस्ट पेशेंस पेशेंस रखिए इसके अंदर, ये बढ़िया कर सकती है, इस प्रकार की मेरी एक्सपेक्टेशंस है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.